शिवसेना राष्ट्रीय संगठक के नवनियुक्त पदाधिकारियों का सत्कार रविवार 22 जुलाई 2018 को शाम चार बजे से गोरेगांव में रखा गया है। सत्कार मूर्ति श्री अशोक तिवारी, श्री गुलाब चंद दुबे, श्री अखिलेश तिवारी, श्री विनय शुक्ला का सत्कार किया जाएगा। राघवेंद्र सेवा मंच एवं नाला सोपारा पुलिस के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक का साहसिक कदम। मुस्लिम जिहादी सिब्बू शेख के चंगुल से सफलतापूर्वक छुड़ाई गई हिंदू लड़की। मुंबई में पिछले कुछ दिनों से हो रही है मूसलाधार बारिश। मुंबई कई जगहों पर भरा पानी, मौसम विभाग का 24 घंटे का हाई अलर्ट। एनआरआई दंपति केतन व अनीता कक्कड़ की ढाई एकड़ जमीन पर सलमान खान की नजर, रास्ते में गेट लगाकर रोका रास्ता। बीजेपी राज्य में भूमाफियाओं का कहर, प्रशासन बना मूक दर्शक। ठाणे, पालघर, पनवेल समेत हजारों एकड़ भूमि पर अवैध कब्जा। मुंगटीवार है फॉरेस्ट मिनिस्टर, पूरा सरकारी तंत्र करता है भूमाफियाओं की मदद। इसी प्रकार का एक बड़ा घोटाला पनवेल स्थित श्री साईं प्रसाद होटल के रूप में सामने आया। आम जनता है परेशान, उठ चुका है कानून और सरकार से विश्वास। नमस्कार, आप देख रहे हैं एटीपी न्यूज, मैं हूं आपके साथ रत्नाकर मिश्र। स्पेशल रिपोर्ट में आपको आज लेकर चलते हैं पनवेल के कोन में। यहाँ एक होटल जिसका नाम है श्री साईं प्रसाद होटल। बता दें यह होटल पाँच एकड़ फॉरेस्ट भूमि पर अवैध रूप से कब्जा कर बनाया गया है। भूमाफियाओं द्वारा इस तरह से सरकारी या गैर सरकारी जमीन पर गैर कानूनी तरीके से जबरन कब्जा करना आज आम हो गया है। मुंबई, महाराष्ट्र ही नहीं वरन पूरे देश में भूमाफिया सक्रिय हैं। बता दें पनवेल कोन में स्थित यह श्री साईं प्रसाद होटल वन विभाग की पाँच एकड़ जमीन पर कुंडली मारकर बैठा हुआ है। सरकार आदिवासियों को अपने जीवन यापन के लिए यह जमीन आवंटित करती है, पर इन भूमाफियाओं की गुंडागर्दी सरकार में इनकी पहचान का फायदा उठाकर अनधिकृत तरीके से भूमि का अधिग्रहण करके उस पर कुंडली मारकर बैठ जाते हैं। सलमान खान, सलीम खान द्वारा एनआरआई दंपति के ढाई एकड़ जमीन हड़पने की खबर पहले से ही सुर्खियों में है। आज हमारे साथ हैं अमजद खान लोधी एवं गौतम मिश्र जी, जो पनवेल में भूमाफियाओं के शिकार हैं। आइए जानते हैं इनकी आप बीती इन्हीं की जुबानी।
हमारे बारे में सुना और आपके साथ क्या हुआ? और स्टेप बाय स्टेप अपना इंट्रोडक्शन दीजिए और बताएँ कि क्या हो रहा है।
फॉरेस्ट आज जो है किस बेस पे जा रहा है, अत्याचार कर रहा है, वो गाँव लोग के लोगों को आगे बढ़ा करके सीधा सीधा वहाँ पे पाँच एकड़ का लैंड गाँव वाला आज यूज़ कर रहा है। दूसरा, हमारी सत्तावन गुंठे की ज़मीन वो वो भी कब्जा करना चाह रहे हैं। और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आज तक सोया हुआ है, ना आरटीआई का जवाब दिया।
ना किसी भी चीज़ का अगर जाओ उनसे कहने के लिए भाई आरटीआई के बारे में हमने अगर रिप्लाई उनसे मांगा तो कोई जवाब नहीं। दूसरा उनका यह है कि उधर फार्म हाउस हो रहा है, गोडाउन हो रहे हैं और होटल चल रहे हैं अनऑथराइज। बोलते हैं कि वो फॉरेस्ट को कहता है कि फॉरेस्ट वाले को मैं देता हूँ, हफ्ता देता हूँ। तो फॉरेस्ट को हफ्ता किस चीज का देते हैं? फॉरेस्ट से अगर पूछा भी जाता है तो ऑफिसर बोलते हैं अभी होगा कल होगा, इनका कोई भी कंप्लेन वो स्वीकार नहीं करते हैं। और होटल से उनको बोलते हैं हमें खाना आता है, इसके लिए उसको चलने दो, उसमें डिस्टर्ब मत करो, अगर आप डिस्टर्ब करोगे तो फिर आप झेलो, आप जानो आपका काम जाने। ऐसे तरीके से हमें ट्रेड किया जाता है। आदिवासी अगर वो बोलने जाते तो उनको मारा जाता है, धमकाया जाता है।
सारा मामला आपके साथ जो हो रहा है, क्या ये अन्याय और अत्याचार की पराकाष्ठा है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की तरफ से?
हाँ हाँ सर, उस होटल पे जो एक्टिविटी होती है वहां चंदन की लकड़ी पकड़ी जाती है उनके होटल पे और कार्रवाई नहीं होती है और वो होटल आराम से चला रहे हैं।
जो ये जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की इलीगल एंक्रोचमेंट की हुई ज़मीन है, ये ज़मीन किसने हड़प की है
हम्म। नथुराम महादेव मात्रे।
और ये नथुराम महादेव मात्रे किसके साथ मिलजुल के ये कर रहे हैं?
ये सोनौने साहब एक फॉरेस्टर हैं, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के हैं।
आपका ये कहना है कि वो रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर है पनवेल के पनवेल के और उनके साथ और कौन है?
यस यस, पनवेल के। और उनके साथ एक कुप्टे साहब करके हैं, N N Kupte बॉस है।
N N Kupte, जो उनके बॉस है।
और बॉस के पास जब जाओ तो बोलते मैं कार्रवाई करता हूं, कोई कार्रवाई नहीं। कोई एप्लीकेशन भी लेके जाओ तो वो बोलते हैं हम कार्रवाई कर रहे हैं, आप संतुष्ट बैठो, मैं काम करके दे रहा हूं, मैं अभी एक्शन ले रहा हूं, और कोई एक्शन नहीं। आज एक साल हो गए, कोई एक्शन का नाम नहीं है, कोई बात नहीं। और फॉरेस्ट में जाओ सीधा रिटर्न आओ।
आप अलीबाग में डीसीओएफ मनीष कुमार से भी मिले हमने सुना, और वो भी कुछ नहीं कर रहे हैं।
बिल्कुल सर मिला हूं, कुछ नहीं कर रहे हैं। और वो भी वो तो बोले जाओ आप पनवेल में देखो।
तो इन शॉर्ट मिला ये ये कहने का तात्पर्य ये है कि ये पूरा ये पूरा जो मिला जुला मिला मिली भगत है पूरी, ये गुंडागिरी है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की।
हम्म बिल्कुल गुंडागिरी, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट खुल करके गुंडागिरी कर रही है,
तो ये गुंडा डिपार्टमेंट नाम दिया जाए तो ये सही रहेगा।
एकदम सही रहेगा। गुंडा डिपार्टमेंट है ही है, फॉरेस्ट नहीं, इसको गुंडा डिपार्टमेंट कहना ही है।
और ये गुंडा डिपार्टमेंट के लीडर के बारे में आप क्या कहेंगे? सुधीर मुनगंटीवार जी ये पूरे गुंडा डिपार्टमेंट के मिनिस्टर है।
सर ये लोगों ने, ये मिनिस्टर ने सबको बढ़ाया, अभी इसके पहले कोई बढ़ाने वाला नहीं था, आज ये ज्यादा बढ़ करके काम कर रहे हैं, उनके ऊपर कार्रवाई नहीं कर रहे।
फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की गुंडागिरी के बारे में आपके आपका क्या कहना है?
ये मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बताता हूँ। ये पनवेल में मेरी ज़मीन थी, इसका सर्वे करने के लिए मैं गया। जब सर्वे का कानून ऐसा है कि आजू बाजू पड़ोसियों को आपको नोटिस देना है, जो जो आपके पड़ोसी है। तो मैंने जब उसका रिकॉर्ड निकाला तो मुझे पता चला कि मेरा पड़ोसी सिर्फ फॉरेस्ट ही है और एक नथुराम मात्रे है।
और जब मैं उसका रिकॉर्ड जब निकाला तो फॉरेस्ट की ज़मीन पे मेरे को शौक लगा कि वहाँ पर एक ढाबा बना हुआ है, पूरे शॉपिंग का काफ़ी कुछ चीज़ बने हुए हैं उसके ऊपर इलीगल कंस्ट्रक्शन किया हुआ है। तो एक जागरूक नागरिक के हिसाब से मैंने गया, फॉरेस्ट वाले को लेटर लिखा हूँ मैंने, ऑफिशियल लेटर लिख के उनको इन्फॉर्म किया हूँ। मुझे सिर्फ़ एक्नॉलेजमेंट दिया गया, उसके बाद में ऑलमोस्ट एक दो महीना हो गया, कोई एक्शन नहीं लिया गया। उसके ऊपर मैंने आरटीआई किया फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को कि आपने मेरे लेटर का क्या किए। आरटीआई का भी यहाँ तक कि जबकि कहा जाता है कि थर्टी डेज़ में उसका रिप्लाई आपको मिलना है, कोई रिप्लाई नहीं मिला। रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर सोनवने से मैं जाके मिला, वो उनका एक ही कहना था, हाँ नहीं हम हमारी कार्रवाई चालू रखें, हम आप बेफिक्र रहिए, हम कुछ एक्शन लेंगे। आरटीआई।